ग्रण अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशिओं का हाल मित्रु साधर जैसी कृष्णम हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का بहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचरिधर्मेंदर शास्त्री, आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल, यह राशीफले 2 अक्टोबर 2022 रईवार का दिन है, आश्विन महा के शुक्लबक्षी सब्तमीत थी है, इस दिन नवरात्री का सात्वा दिन रहेगा, नवरात्री के स सात्वे दिन की अधिश्ठात्री देवी महता काल रात्री का इस दिन पूजन अर्चन किया जाएगा, तथा मूल नामक नक्षत्र होगा, एवं धनुराशी में चंदरमा बिराजित रहेंगे, दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में होगा, इसलिए पश पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो पान खाकर की यात्रा आरंब कर सकते हैं, राहुकाल जो कि शाम को साड़े चार बजे से शुरू होकर के छे बजे तक रहेगा, इस दोरान किसी भी प्रकार का शुव एवं मांगलिक कारिक्रम आपको सं पन्द नहीं करना चाहिए, हाला कि राहुकाल का निरने आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं, क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है, और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है, दैनिक ग्रह गोचर के दिहम बात कर तो ग्रहों के राजा सूरिदेव जो की कन्या राशी में वहीं चंद्रमान धनु राशी में मंगल ग्रह ब्रशब राशी में बुद्ध ग्रह कन्या राशी में देव गुरु ब्रहस्पती जो की मीन राशी में शुक्र ग्रह कन्या राशी में शनिदेव मकर राशी में तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मितुन सिंग तुला एवं धनु ये पांच राशियां सबसे दिख भागिशाली देने वाली है दिन इनकलेला प्रसिद्ध होगा धनलाप के सांसाथ करिक्षितर में उन्नति और प्रगती भी इनको प्राप्त हो सकती है। इनके द्वारा जो पिछले दिनों कारी किये गए थे उसमें भी इनको अधिक से अधिक फाइदे के सयोग बनने वाले हैं। में आपका विशेष योगदान रहेगा इस समय आर्थिक इस्तिती उचित बनी रहेगी भविश्य शंबंदी निवेश के लिए समय और दिन उत्तम है संतान से संबंदित कुस्त कारियों में आपका धन खर्च होगा खर्च की अडिक्टा हो सकती है अपनी भावक्ता जैसे स्वभाव पर नियंत्र रखे अन्यता कुछ लोग आपका गलत फाइदा उठा सकते हैं दो पहर के पश्चात ग्रहस्तितियां कुछ विपरित होगी तो आपको निश्चय ही लाप प्रसिद्ध होगा और उपाय के रूप में छट के उपर पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलडाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की इस समय कुछ धार्मिक सामाजिक था अन्य कारियों के प्रती आपका विशेश योगदान रहेगा आपको एक नई पहचान प्राप्त होगी किसी पारिवारिक मुद्धे में भी आपकी विशेश उपस्तिती रहेगी इस समय परिस्टितियों में सकारात्मक परिवर्तन इस समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित नहीं है करिक्षत्र में आई के साधनों में ब्रद्धी होगी इसके सांथी खर्च भी आपके बढ़ सकते हैं नजदी की मित्र की सला आपके लिए फाइदमन साबित होगी उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल खुल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आपका अधिक्तम समय अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर बनाने में व्यतित होगा विध् के लेंदन संबंदी कोई नुकसान होने की स्थितियां बन रही है जिसकी वजह से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा आपकी अधिकार पूर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सकती है अपने स्वभाव को सहज वह नरम बना करके आपको रखना चाहिए आज कोई भी न दिक्ता की वजह से और टाइम भी करना पड़ेगा उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं 10. तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा। परिवार तथा व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे। व्यस्तता के बावजूद सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे। परंतु अपने विरोधियों की गटी विधियों को नजर अंदाज न करे। मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक दो होगा। भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा। अब हम बात करते हैं सिंग रासी की। आपका प्रभाव स्वाली तथा महत्वपूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्य करतीत होगा कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है। जिसकी वजह से आपके आत्मुश्वास में कुछ कमी आ सकती है। परंतु मनन करे कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है। लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे। मशीनरी, खनपान से संबंदित, व्यवस शाली रंग आपका सफेद होगा। अब हम बात करते हैं कन्या राशी की। आपके उत्तम व्यक्तितों तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा, आपका सम्मान बढ़ेगा। आपके कुछ शंबंदी मामलों में ज़्यादा पैसा न लगाएं क्योंकि इस समय नुकसान के आसार बने हुए हैं। उपाई के रूप में गाय को हरी घास या हरी सबजी खिलाना आपके लिए शुपल दाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आप कारण बनेगा। अध्यत्मिक क्षित्र के प्रतियाप का रुजान और अधिक बढ़ेगा। परन्तु कभी-कभी लापरवाही के वज़े से आप बैठे बिठाएं किसी मुसीबत में पढ़ सकते हैं। आप पर कोई बदनामी का आरोप भी लग सकता है। इसलिए इस समय ब बरेव व्यक्ति को चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक चार होगा। भागिशाली रंग आपका बादामी होगा। अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासेगी। बच्चों के भविश्य को लेकर कुछ योजनाएं न करे। किसी नजदी की रिस्तिदार से मामूली बात पर वैचारिक मदभेद हो सकते हैं इसके कारण संबंदों में खटास उत्पन हो सकती है। कोई भी बाहरी व्यक्ति आपकी भावनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है। इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके लिए का आस्मानी होगा। अब हम बात करते हैं धनुराशी की आर्थी की सिती बहतर रहेगी। रुका हुआ या उधार दिया पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी। तथा अपनी व्यभार कुशलता द्वारा किसी भी प्रकार का काम निकालने में आप सक्षम रहेंगे। किसी न रखना चाहिए। उपाई के रूप में लाल कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक साथ होगा। भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा। अब हम बात करते हैं मकर राशी की। आप अपनी योजना किसी भी प्र समाचार प्राप्त होगा जिससे घर परिवार में खुश्यों का आगमन होगा। और जो भी सुचना आपको मिले उससे नजर अंदाज न करे। आपके लिए वह फाइदेबन साबित होगी। उपाई के रूप में काले तिल गाई को खिलाना आपके लिए शुपलदाई समें वर्तीत होने से स्वयम को हलका फुलका और उर्जावान महसूस करेंगे। घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपका विशेस योगदान रहेगा। बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रूची जाहिर करना उनके आत्मिश्वास को और अधिक और उपाय के रूप में देवी जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुपल दाई साबित होगा। आपका भगिशाली अंक एक होगा। भगिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं मीन राशी की। आज आपको अपनी छुपी हुई प्रतिभ और उपाय के रूप में माता लक्षमी जी को पिला फूल चड़ाना आपके लिए शुपल दाई साबित होगा। आपका भगिशाली अंक तीन होगा। भगिशाली रंग आपका लाल होगा। इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंड करिएगा। और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजिए। आपको और आपके पूरे परिवार को स सादर जैसी करशे अधिक साहदर अर्निवाद